राजस्थान के पॉलिटिकल थियेटर में जो ड्रामा चल रहा है उसमें आज कॉंग्रेस के प्रवक्ता सुर्जेवाला जी ने प्रेस कॉन्फरेंस में कथित रुप से कई बातों को वहां रखा लेकिन जो एक बात रखी उन्होंने एक आडियो टेप का जिक्र किया आश्यास्पद बात ही है कि अपनी पार्टी के तो लोगों का किया ही लेकिन उन्होंने भारतिय जनता पार्टी के नेता और केंद्रिय मंत्री गजेंदर सिंग जी का जिक्र किया उसी संदर्ब में उन्होंने किसी संजय जैन का जिक्र किया अब इस टेप का स्टेटिस क्या है मैं उनकी प्रेस कॉन्फरेंस देख रहा था तो इस तरीके से बयान कर रहे थे जैसे एसो जी के डीजी हों मुकदमा दर्ज करना चाहिए तुरंत ग्रिफतार करना चाहिए ये टेप उनके पास कहां से आया क्या सोशल मीडिया पे जारी किसी टेप की कोई अथन्टेसिटी है क्या उसकी जहां जोई थी और जो हवाला और संदर्ब दिया गया उसमें ऐसा प्रतीत होता है कि वो मुख्यमंत्री निवास से जारी हुआ किसी लोके शर्मा के द्वारा जारी हुआ और इसलिए ये बात साबित होती है कि राजस्वा के चुनाव के संदर्ब को देखें इसी तरीके से किसी टेलीफोनिक बात्चीत का हवाला दिया गया ये कहा गया कि भारती जनिता पार्टी राजस्वा चुनाव में तोड़ फोड़ करने जा रही है उससे पहले ये कहा कि हमारी एकता को कोई छेड़ नहीं सकता हम जीतेंगे वो जीत भी गए लेकिन उस दुरान जो केसे दर्ज हुए आपको ध्यान हो तो नो तारीक को राजस्वा चुनाव की कॉंग्रेस पार्टी की बाड़ा बंदी हो गए थी और उस कन्वर्शेशन का हवाला तेरह तारीक का था क्या ये संभव है कि नो तारीक की बाड़ा बंदी में तेरह तारीक को कोई बाड़े से उनके लोग लियाए दो अधने से लोग पकड़े गए उनकी बादचीत को इस तरीके से प्रचारित किया गया कि बीजेपी के नेता है कोई भी स्थापित नेता नहीं था और आज गजेंदर सिंग जी ने खुद ने कहा है कि इस ओडियो टेप की दुनिया की कोई अजेंसी जाज कर ले वो तयार है इसका मतलब साफ है कि कॉंग्रेस पार्टी मुख्या और ये पूरी सरकार भारतिय जनता पार्टी की मानहनी करने के लिए इस तरीके के उपकरम रच्चती है ये जाहिर सी बात है कि जगड़ा उनका है कहीं दरश्य में नहीं थे और ये आज मुख्य मंत्री जी के बयान से साबित होता है कि आज उन्होंने कुछ एक इंट्रूब में बयान दिये उन्होंने का कि जब मैं एंपी बना तो सचिन पाइलेट तीन साल के थे और अभी आ जाएं तो मैं उनको गड़े लगा लू तो भैया गड़े ही लगा लो राजिस्थान की जनता को क्यों छोड़ रखा भी इसारा दूसरी बात उन्होंने कई उसी दुरान कि डेढ़ साल से हमारा कोई समवाद ही नहीं कितनी विचित्र बात है कि मुख्य मंत्री और रुक मुख्य मंत्री का संवाद ही नहीं बीजेपी कहां से आ गई मैं बहुत लंबी बात नहीं करूँगा लेकिन सुवाशंद्र बोश जी से लेके और सचिन पाइलेट जी तक की यात्रा में क्या जितने लोग कॉंग्रेस से तूटके गए बीजेपी का शडियंतर था क्या अपनी जगड़े को अपनी लड़ाई को बीजेपी के माथे पर मढ़ना और जिस तरीके से राजस्तान में भैका वातारून तयार किया जन परतिनिदियों के बीच में छोटे दलक बीच में निर्दलियों के बीच में उनकी अपनी हैसियत होती है उनका अपने स्वतंतर विचार है जिस तरीके के बीटीपे के लोगों के साथ में वीडियो आप सब ने देखे मैं दोराणा नहीं चारा वो क्या था उनको अपने निर्वाचन छेत्र में जाने के दुरान उनकी गाड़ी की चाबी चीन ली क्या ये हनन नहीं था विशेशादीकार का वो हाईवे किंग में चार गंटे तक बंदक बनाए गए कॉंग्रेस पार्टी के सरकार के दो मंत्रियों के द्वारा ये कॉंग्रेस के इस साशन की सीधी सीधी सी बानगेर याद दिलाती आपात काल की जिसके खुद गवाश हो कह लो जी 124 ए अंग्रेजों का कानून उस अंग्रेजों के कानून को जिसकी पहरोकारी 2019 में अटाने के लिए खुद की पार्टी ने की और दर्द हुआ उनको जब कनिया कुमार और हार्दिक पटेल पर लगा आज उस 124 एक याड में और जिस तरीके से मुकदमे दर्ज करकरे डराने और धमकाने का भैबीत करने की कोशिश हुई है मुझे लगता है कुर्सी जाने का भै का इससे बड़ा कोई अविडेंस नहीं हो सकता दूसरा मुझे इतरा आज है रंदीप सुरजेबाला जी एसो जी के डीजी हैं क्या जो भाषा इस्तेमाल की सोर्स क्या उसका क्या जाँज हो गई थी इस तरीके की बनावटी बातों से हमारी पार्टी के नेताओं पर तो कम-कम लांचित नहीं करें संजे जैन का जिक्राया उसको अपरादी एस्टेबलिश किया पकड़ा होगा लेकिन संजे जैन भारतिय जनता पार्टी का कोई नेता नहीं है और चोकानी वाड़ी बात ही है कि वो कॉंग्रेस पार्टी का लून करन सरकाब ब्लोक अदेख्ष रहा है कॉंग्रेस के नेताओं का शागीर्द है वो राजनितिक अलकों में घूमता होगा लेकिन मुझे लगता है कि कहीं संजे जैन को भी प्राइजित तरीके से बीजे पी के नेताओं को बदनाम करने के लिए तो नहीं लगाया गया पूरा फ्रेम किया ड्रामा इस बात पर भी एतराज है कि संजे जैन का स्टेटस ते करें हो और इस बात से साफ नजर आता है कि अशोग गैलोज जी कुर्सी बचाने के लिए इतने विचलित हैं इतने असंतुलित हैं कि वो प्रतिशोद की राजनीते पर उतराए यह अतासा पुत्र की हार भी हो सकती है यह अतासा इंकम टेक्स के छापे भी हो सकते है लेकिन मुझे लगता है इस बात करवाब राजस्तान की जनता मांगती है कि राजस्तान की सरकार को बाड़े से कितने दिन चलाओगे पांसो से ज़्यादा मौते हो गई आज भी आठसो कहां कड़ा है छे अजार से उपर केसे जोगे उन मंत्रियों को और विधायकों को वहां की जनता डूंड रही है और वहां की सरकार उस बाड़े में फुटबॉल खेल रही है इसका जबाब तो जनता जरूर मांगेगी आपको हक है आपकी सरकार है लेकिन मुझे लगता यह हक तो कता ही नहीं है इसका जबाब हम मांगते हैं राजिस्तान की जनता की तरफ से कि कृपया यह स्पस्ट करें कि बाड़े से कितने दिन सरकार चलेगी कुरोना का कहीं जिक्र नहीं है एक लब्ज भी कभी काओ कोई रिलीफ के काम का इसलिए मेरा सक्त तहत्राज है कि जिस तरीके से गजेंदर सिंग जी पर आरोप लगाए और जूटा इस तरीके से परचारित किया गया एक किस्म से यह मान हानी है उन्होंने स्पस्ट कर दिया खुद ने और संजे जैन की आड़ में जिस तरीके से उनको बीजेपी का नेता साबित करने की कोशिस हुई है मेरा इतराज है मैं एक जिम्मेवार पार्टी के अद्रक्ष के नाते कह सकता हूं क्यों पार्टी का कोई पदा दिकारी कोई हैसित नहीं लग हुए पार्टी के अर्टी के लग जिर भो जिर रहए व झाल झाल